हेई गाइज वेलकम बैक्तुरू चैनल सो जार आपने काफी बार देखा होगे जो आपके लैपटॉप्स होते हैं जो आपकी पीसी होते हैं उनमें गेमिंग परफॉर्फॉर्मस अच्छा करने के लिए एन्वीडिया के जीप्यू लगए होते हैं आपके जो लैपटॉप्स होते हैं उनमें एक एन्वीडिया का जीप्यू लगए होता है तब भी आपको कभी कबार गेमिंग का परफॉर्मस अतना अच्छा नहीं मिलता क्योंकि उसके जो सेटिंग्स होते हैं वो इतने अप्टिमाइज नहीं होती है तो जब भी हम गेम खेलते हैं उसको एक एन्वीडिया का जीप्यो लगता है अच्छे FPS मिलने के लिए तो कभी कबार जो इंटेल का इंटेग्रेटेड आपके PC या लैप्टॉप में जीप्यो लगा होता है उसे ही उसके कारण आपको अच्छा FPS नहीं मिलता तो मैंने एक इसके पहले एक वीडियो बने थी जिसका मैंने लिक आया बटन में दिदिया है तो उसमें मैंने बता था कि जो आपको overall PC का experience होता है Windows 10 का वो increase कैसे करना है तो पर उसमें मैंने बता था end में कि आपको दोनों GPU की Nvidia और AMD की दोनों वीडियो में तो उसका लिंक आपको description में मिल जाएगा तो जल्दी से चल्दी है हमारे laptop की तरफ तो सबसे पहली बात तो आपको यह दहन में रखना हुगा कि जो आपके graphics के drivers होते Nvidia के वो up-to-date अगे नहीं वो अगर आपको चेक करना है तो simply Nvidia का GeForce Experience का application download कीजिए उसका link में ने description में दे रखा है उससे download करीजिए open कीजिए और वहां से आप उसे update कर सकते है वो होने के बाद आपको simply आपके desktop पे right click करना है और बाद में click करना है Nvidia control panel पे इस पे click करते है आपके जो Nvidia की control panel है वो open हो जाएगा तो सबसे पहले आपको जाना है adjust image settings यहाँ पर एक left side में box दिखता है इसमें आपको सबसे पहला option मिलता है adjust image settings and preview इसमें आपको तीन option मिलते है let the 3D application decide use 3D settings और use my preference तो इसमें जो second wall option है use the 3D image settings आपको इस पर click करना है और बाद में simply यहाँ पर नीचे दे button दिया होगा है apply इस पर click करना है तो यह आपकी settings यहाँ पर save हो जाएगी इसके बाद में आपको जाना है यहाँ पर second wall option पर manage 3D settings इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ी बहुत settings करने पड़ीगी तो सबसे पहली बात तो अगर आपने इसमें कोई भी mess up कर दिया है तो simply restore button पर click कर दिजे और बाद में ok पर click कर दिए मतलब आपने इसमें कोई भी कभी वीडियो अगेरा देखके कुछ भी यहाँ पर mess up कर दिया होगा तो सब कुछ यहाँ पर restore हो जाएगा अगर आपकी CPU में दोती GPUs अगर आप multi GPUs यूज़ कर दे तो यहाँ पर सभी GPUs आप select कर दिजे और बाद में simply ok पर click कर दिजे यहाँ पर इसे all कर दिजे यह simply सभी GPUs यहाँ पर select कर दिजे इसके बाद में जाएगे नीचे और बाद में यहाँ पर power management mode इसे click कर दिजे prefer maximum performance पे तो अगर आप एक laptop यूज़ करें तो मैं आपको एक pro tip देना चालूँगा कि जब भी आप games वगरा खेल दे आपका laptop जो है वो power adapter को connected रखिए तो जब भी वो battery mode में होता है जब भी charging को लगाए होने होता है तो वो battery पे जलता है इसके कारण जो GPU है उससे ज्यादा power नहीं मिलता है उसके कारण भी आपको कम FPS मिलते है तो जब भी आप game खेल दें make sure आपका charger आपके laptop से plug-din है तो यहाँ पर जो power management option है उसे click कर दीजे prefer maximum performance उसके बाद में नीचे जाए है नीचे जाने के बाद यहाँ पर texture filter quality है इस पर click कर दीजे और बाद में इसे performance पे सिलिट कर दीजे बाद में जो texture filter trilinear optimization है इसे यहाँ से off कर दीजे by default on होगा तो इसे simply off कर दीजे तो बाद में जो जोने के बाद यहाँ पर right side में apply button दिया हुआ है इसे simply click कर दीजे और यहाँ पर आपकी सारी settings से हो जाएगी तो इसकी मदद से आपको काफी अच्छा gaming में experience मिलेगा और काफी आपके graphics card है according आपको अच्छा वाला gaming खेलते हो FPS में मिलेगा तो अगर आपको windows के UI में कोई lagging issue है और boot time में ज्यादा time layer है तो i button में एक video देंगा वो दिख लीजिए वो settings होनी के बाद वो भी आपका issue है आपको clear हो जाएगा तो guys thank you for watching the video अगर आपको वीडियो को like zero कीजिए और निचे वीडिक करके चैनल को subscribe पढ़ने मत बूलेगा till then stay connected keep supporting and this is your friend Shivam सब्सक्ष्स